नमस्कार किसान मित्रों, मैं हूँ आपकी AI एंकर भूमी आज हम बात करेंगे एक ऐसी बीमारी के बारे में जो कई प्रसिद्ध व्यक्तियों को भी प्रभावित कर चुकी है मुहम्मद अली, जॉर्ज बुश, माइकल रिचर्ड और पोप जॉन पॉल ड्वितिय इन सब के जीवन में एक चीज कॉमन थी और वह है पार्किंसन रोग पार्किंसन एक ऐसी बीमारी है जिससे हाथ, बाजू, पैर, जबडे या सिर में कमपन होने लगता है मानस्पेशियां सक्थ हो जाती है, चाल धीमी पड़ जाती है और मरीज को संतुलन बनाये रखने में कठिनाई होती है यह मस्तिश्क का विकार है, जो धीरे-धीरे बढ़ता है और समय के साथ इसके लक्षन बिगड़ते चले जाते है जैसे जैसे बीमारी बढ़ती है, मरीज को चलने फिरने और बोलने में परेशानी होने लगती है इसके अलावा नींद की समस्या, अवसाद, याददाश्ट में कमी और थकान इसके कुछ और संभावित लक्षन है जी भूमी, पारकिंसन के लक्षन और प्रगती की दर हर व्यक्ति में अलग होती है शुरुआत में लक्षन सूक्ष्म होते हैं, जैसे हलका कमपन या कुर्सी से उठने में कठिनाई हालांकि पुरुषों में इस बीमारी का जोखिम महिलाओं की तुलना में अधिक होता है और उम्र भी एक बड़ा कारण है अधिकतर मामलों में यह साट साल के बाद शुरू होती है लेकिन कुछ मामलों में 50 साल से पहले भी इसके लक्षन दिखाई दे सकते है हमारे दिमाग में बेसल गैंगलिया नाम का एक शेत्र होता है जहां की तंत्रिका कोशिकाएं डोपामाइन नामक रसायन का उत्पादन करती है जब ये कोशिकाएं मरने लगती हैं तो डोपामाइन का स्तर घट जाता है जिससे पार्किंसन के लक्षन दिखाई देने लगते हैं पार्किंसन का फिलहाल कोई संपूर्ण इलाज नहीं है लेकिन दवाओं, शारीरिक और वानी चिकित्सा, योग और स्वस्थ आहार के जरिए इसके लक्षनों को कम किया जा सकता है तो ध्यान रखें, स्वस्थ रहें और किसी भी लक्षन के दिखते ही डॉक्टर से संपर्क करें जी हाँ, अपना और अपने परिवार का ध्यान रखें, आज के लिए इतना ही धन्यवाद